पहले भी डिफेंस मिनेस्टर ने कहा था कि शहीद अगनिवीर परिवारों को कॉम्पनसेशन दिया गया है मगर सर वो गलत था सर उस शहीद परिवार को इंशोरंस दिया गया था कॉम्पनसेशन नहीं दिया गया था अगनी वीर के जवानों को लेकर जो देश्वासियों को गुमराह कर दे की कोशिच किया रही है उस संबंधरों में कहना चाहता हुआ है जब भी आपका आडेश होगा इस सदन के समझ में पूरी तरह से अपना अगनी वीरों को लेकर इस्टेट्पेंट देने को तयाब अगनी तरह सच है और सर भाषन के एकदम बाद सर कॉंपनसेशन गया था सर यह सचाहिए सर अध्यक्ष महदे अध्यक्ष महदे नेता प्रचपक्ष ने बजट के संबंधित जो भी भ्रांतियां पैदा की है जब बजट से संबंधित जवाब देने के लिए वित्तमंतरी जी खड़ी होंगी उन भ्रांतियों को लेकर जो भी क्लैरिफिकेशन देना है जो कुछ भी देश को संदेश देना है वो अपनी तरफ संदेश देंगी क्योंकि मैं मानता हूं कि कई भ्रांतियां बजट को लेकर पैदा की गई हैं लेकिन देश की सीमा की सुरक्षा जिन को गुमराह कर दे की कोशिश की या रही है उस संबंदरे में कहां चाहता हुआ है जब भी आपका आडेश होगा इस सदन के समझ पूरी तरह से अपना अगरी दियों को लेकर इस्टेट्मेंट देने को तयाओ आपने बात खितम कर दी ना सब्सक्राइब आपने का अगरी उन्होंने कुछ नी बोला उन्होंने आपके शब्दों को बोला कि मेना नाम लिया है एक हां तो मैं बोलने दूँगा आपको एक मिनिट अगनीवीर पर विशे पर उन्होंने कहा कि मैं सारे विशे पर चर्चा करने को तयार हो यह का सर डिफेंस मिनिस्टर ने कहा कि मैंने अगनीवीर की बात उठाई सब पहले भी डिफेंस मिनिस्टर ने कहा था कि शहीद अगनिवीद परिवारों को कॉंपनसेशन दिया गया है और उन्होंने कहा हाउस में कहा कि एक करोड रुपिया कॉंपनसेशन दिया गया है मगर सर वो गलत था सर उस शहीद परिवार को इंशोरंस दिया गया था कॉंपनसेशन नहीं दिया गया था सर मैं यह कहना चाहता हूँ सर यह सच है सर और सर भाशन के एक दम बात सर कॉंपनसेशन गया था सर सर यह सचाई है सर इसको कोई नकार नहीं सकता यह सचाई है सर